दोस्तों आज बात करेंगे West Indies और Ireland टीम के बीच होने वाले वनडे मैच Prediction के बारे में, और मैं आपको हमेशा की तरह एक बार फिर आज बताऊंगा कैसे क्यों आप लोग इसी वनडे मैच में अपना एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बनाते हुए ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग विन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, grand league small league win करने से पहले कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातों का आप नोट कर लीजिए। ये वनडे मैच West Indies में खेला जाएगा, इसलिए big bash T twenty league की तरह यहाँ आपको 40 से 45 मिनट पहले पता नहीं चल पाएगा किन किन खिलाड़ियों का आज खेलने का मौका मिलेगा। हालांकि दोस्तों मैं एक चीज आपको कंफर्म कर दूं, पहले वनडे मैच में पोल स्टेलिंग, सेल्डन कोट्रेल ये दोनों बड़े खिलाड़ी हिस्सा नहीं लेंगे। अगर आप इन दोनों बड़े खिलाड़ियों को टीम में शामिल कर रहे हैं या इनको अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर कर रहे हैं तो इनको अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर मत कीजिएगा। हालांकि दोस्तों इनके अलावा जो कोई अपडेट मेरे पास होगा वो सारी की सारी मैं आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। अगर आप लोगों ने telegram channel अभी तक हमारा ज्वाइन नहीं किया, ये वीडियो देखने के बाद ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिलहाल दोस्तों देखिए, अगर मैं बात करूं West Indies टीम प्रोफाइल के बारे में तो सबसे पहले आप नाम लोगे शे होप का। शे होप का नाम आती है आप कहोगे West Indies का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज, और भाई मैं भी कहूंगा West Indies का व्हाइट बॉल क्रिकेट का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज। क्यों है दोस्तों वो तो आंकड़े आपको बताते हैं और आप लोग जानते हैं। लेकिन दोस्तों आप लोग शे होप को क्या आज अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाना चाहते हैं? अगर आप शे होप को आज अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाने वाले हैं तो उससे पहले थोड़ा सा रुकिए, ये वीडियो जरूर देख लीजिए, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा क्या शे होप West Indies का जो बल्लेबाज है वो Ireland टीम के गेंदबाजों के सामने रन स्कोर कर पाएगा, कर पाएगा तो क्यों कर पाएगा, अगर Ireland का टीम शे होप को दोस्तों आज जल्दी सिमटेगा तो कैसे जल्दी सिमटा सकता है। फिलहाल दोस्तों आप देखिए West Indies टीम के प्ले प्रोफाइल को थोड़ा समझिए। शे होप टीम के वाइस कप्तान ओपन करेंगे। फिलहाल दोस्तों पिछले दो साल में टीम के सबसे सक्सेसफुल बल्लेबाज हैं और 11 वनडे मैच में पांच सौ बानवे किया, औसत तिरपन का है, चार हाफ सेंचुरी दो सेंचुरी है। लेकिन दोस्तों Ireland की टीम के सामने मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये ज्यादा लंबा नहीं जा पाएगा। क्यों कैसे वीडियो में आगे चल के बताऊंगा। इसके बाद दोस्तों इनका साथ दे सकते हैं जस्टिन ग्रीव्स और नंबर तीन पे ब्रुक्स। अब दोस्तों देखिए दोनों जो बल्लेबाज है डेब्यू कर सकते हैं, राइट हैंड बल्लेबाज हैं दोनों ही दोस्तों एक जैसे बल्लेबाज हैं, यानी दोनों की स्किल में कोई ज्यादा डिफरेंस आपको नजर नहीं आएगा। इसके बाद दोस्तों नंबर चार पे रोस्टन चेस होंगे और मैं आपको कहूंगा रोस्टन चेस के आंकड़ों पे मत जाइएगा, क्योंकि रोस्टन चेस इनसे कहीं ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। कैसे क्यों वीडियो में बताऊंगा। निकोलस पूरन दोस्तों बारह वनडे मैच में तीन सौ सोलह किया, कायरन पोलार्ड ने बारह मैच में दो सौ पैंतीस किया, साथ ही में तेईस ओवर गेंदबाजी की और रोस्टन चेस भी दोस्तों गेंदबाजी करते हैं। आप लोग दोस्तों जेसन होल्डर को आज अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बना रहे हैं, क्योंकि आप लोग सोच रहे हैं जेसन होल्डर को बल्लेबाज भी मिलेगा गेंदबाजी भी मिलेगा, लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिए जेसन होल्डर ने पिछले नौ वनडे मैच में विकेट चटकाए हैं सिर्फ सात, यानी जेसन होल्डर ने विकेट काफी कम चटकाए।
इवन दोस्तों इन नौ वनडे मैच की बात करें तो इनमें एक मुकाबला ऐसा था जिसमें जेसन होल्डर ने हाफ सेंचुरी की, बाकी के वनडे मैच में जेसन होल्डर परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। यानी दोस्तों ऐसा कतई मत कीजिए कि आज आप लोग ग्रैंड लीग खेलने वाले हैं और ग्रैंड लीग के सारे के सारे टीम कॉम्बिनेशन में जेसन होल्डर को अपना कप्तान बनाया, क्योंकि आपने देखा जेसन होल्डर ने नौ टी ट्वेंटी मैच में बल्ले के साथ सिर्फ एक बार परफॉर्मेंस किया और गेंदबाज में भी गिनी चुनी परफॉर्मेंस है। इसलिए दोस्तों अपने एक टीम कॉम्बिनेशन में जेसन होल्डर को बना सकते हैं, एक में शे होप को बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये दोनों ही खिलाड़ी परफॉर्मेंस करेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, वीडियो में आगे चल के समझाऊंगा। इसके बाद दोस्तों ओडियन स्मिथ को डेब्यू करने का मौका मिल सकता है। ओडियन स्मिथ के बारे में इतनी सी बात कहूंगा, जिस तरह दोस्तों वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी आंद्रे रसल को जानते हैं उसके साथ इसका कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि कुछ उससे उनसे मिलती जुलती बल्लेबाजी करते हैं और तेज गेंदबाजों के सामने इनका स्ट्राइक रेट तीन सौ का है। इसके बाद दोस्तों आपके रोमियो सेफार्ड आएंगे, चार मैच में एक ही विकेट इनके पास है। अल्जारी जोसेफ, जिनको दोस्तों आप सब लोग अपनी फैंटेसी टीम में काफी कमतर रखेंगे, इवन टीम में शामिल करने से कतराएंगे। लेकिन दोस्तों इसी अल्जारी जोसेफ ने पिछले दो साल में वेस्ट इंडीज के लिए पंद्रह मैच में तीस विकेट चटकाए। तो मैं आपको सलाह दूंगा आप अल्जारी जोसेफ को टीम में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों देखिए मान लीजिए अल्जारी जोसेफ पहले वनडे मैच में परफॉर्मेंस करेगा तो दूसरे वनडे मैच में कोई भी अल्जारी जोसेफ को टीम में शामिल कर लेगा। लेकिन दोस्तों मजा तो तब है ना जब सब उम्मीद ये कर रहे होंगे कि अल्जारी जोसेफ परफॉर्मेंस नहीं करेगा और ये परफॉर्मेंस करे। इसी तरह दोस्तों अगर मैं बात करूं, उनके पास एक स्पिन गेंदबाज ऑर्थोडॉक्स है कील हुसैन, जिसने नौ मैच में चौदह विकेट चटकाए, ठीक है। अब मैंने आपको कहा कि शे होप, जिसको आप सब लोग अपनी फैंटेसी टीम में अपना कप्तान वाइस कप्तान बना रहे हैं, शायद ireland की टीम के सामने उस तरह का परफॉर्मेंस ना कर पाए। कैसे क्यों, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। दोस्तों देखिए शे होप ने पिछले दो साल में किस तरह की बल्लेबाजी की, ये मैं आपको आंकड़ों की मदद से समझाने की कोशिश करूंगा। फिलहाल दोस्तों देखिए लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने कितनी धीमी बल्लेबाजी, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि शे होप जो है लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने आउट होगा, लेकिन दोस्तों देख लो कितनी धीमी बल्लेबाजी। इसके बाद ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने आप खुद देख लो शे होप ने कितनी धीमी बल्लेबाजी की। इसके बाद दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों की बात करोगे धीमी बल्लेबाजी और लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजों के सामने धीमी बल्लेबाजी। यानी दोस्तों इस वनडे मैच में अगर ireland का team off break, leg spin, orthodox spin गेंदबाज को खिलाए तो शे होप को बड़ी पारी खेलने से रोका जा सकता है। तो क्या ireland का टीम दोस्तों आज इसी वनडे मैच में leg spin, off break, orthodox spin गेंदबाज को खिलाएगा? इसके बारे में वीडियो में आगे चल के बताऊंगा, क्योंकि अगर खिलाएगा तो वो शे होप को परफॉर्मेंस करने नहीं देंगे। लेकिन दोस्तों देखिए मैंने आपको यह बताया खिलाएगा तो परफॉर्मेंस नहीं करने देंगे, उससे पहले यह जान लीजिए कि भाई जो ireland की टीम है उनकी टीम में दो ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं, यानी फिंगर स्पिन गेंदबाज, जिनके नाम सिमी और मैकब्राइन है। अगर दोस्तों आप इन दोनों ही गेंदबाजों के सामने परफॉर्मेंस की बात करेंगे, शे होप ने फिलहाल दोस्तों ज्यादा सामना नहीं किया सिमी का, लेकिन देख लो छह बॉल में खाता नहीं खोल पाया, सिमी ने इनको आउट किया। इसी तरह दोस्तों मैकब्राइन की बात करेंगे, इनके सामने सत्ताईस बॉल में रन सिर्फ दस स्कोर किया और एक बार ही आउट हो गया।
यानी आपको पता चलता है अगर भाई शोप जैसे तैसे भी करके अच्छा स्टार्ट कर ले, मान लो लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने अच्छा खेल ले, राइट आर्म मीडियम के सामने अच्छा खेल ले, लेकिन अच्छा खेलने के बाद जब बारी आएगी बड़ी पारी में कन्वर्ट करने का, तो उस मौके पे इनसे थोड़ी सी चूक हो सकती है। यानी दोस्तों स्पिन गेंदबाज से दिक्कत है, लेकिन जो लेफ्ट आर्म मीडियम है ireland की टीम में जोशुआ लिटिल, उसको दोस्तों देखिए तीस बॉल में तैंतालीस किया, आउट नहीं हुए। लेकिन दोस्तों शेओप के सामने एक और ireland का गेंदबाज जो अच्छी गेंदबाजी करता है उसका नाम है बैरी मैकर्थी, क्योंकि दोस्तों इस गेंदबाज ने शेप को छियासठ बॉल में अट्ठावन करने दिया और तीन बारी वनडे फॉर्मेट में आउट किया। यानी दोस्तों आपको पता चल गया शेप की कमजोरी क्या है। और दोस्तों टॉस का वेट करना है, टॉस के बाद अगर ireland की टीम इन तीन गेंदबाज को खिलाएगा तो शेप को भले ही अच्छा स्टार्ट मिल जाए, बड़ी पारी में कन्वर्ट कर पाने में थोड़ी दिक्कत होगी। इसके बाद दोस्तों आपके रोस्टन चेस है, रोस्टन चेस का बैटिंग प्रोफाइल देखिए, फिलहाल ज्यादा सामना दोस्तों इन ireland गेंदबाजों को नहीं किया, लेकिन जितना भी किया ठीक ठाक बल्लेबाजी की। निकोल्स पूरन, सिमी सिंह के सामने दोस्तों आप देखिए सत्ताईस बॉल में उन्नीस रन किया, एक बार आउट हो रहा है। और दोस्तों निकोल्स पूरन के बारे में आपको थोड़ी समझाने की कोशिश भी करूंगा। फिलहाल आप यहां से श्रेयोप को समझिए, पहले हम श्रेयोप के टॉपिक को खत्म करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखो ये पिछले चार वनडे मैच हैं जो west indies और ireland की टीम ने एक दूसरे के सामने खेले। अगर दोस्तों आप श्रेयोप का परफॉर्मेंस देखोगे, यहाँ पे श्रेयोप ने सिर्फ छह रन किया, श्रेयोप ने पच्चीस रन स्कोर किए, इवन दोस्तों यहाँ पे तेरह और श्रेयोप ने तीस किया। यानी आपने देखा श्रेयोप को अच्छा स्टार्ट तो मिला, लेकिन अच्छे स्टार्ट को श्रेयोप बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे। और सबसे बड़ी बात जो नोट करोगे, जो मुकाबला बारह जनवरी, नौ जनवरी, सात जनवरी और ग्यारह मई को खेला गया, इनमें दोस्तों तीन मुकाबले west indies में ही खेले गए थे। यानी अपनी धरती पे ireland की टीम के सामने श्रेयोप परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। इसलिए मैं कह रहा हूं भाई ग्रैंड लीग का एक कॉम्बिनेशन ऐसा जरूर बनाइएगा जिसमें श्रेयोप को अपनी फैंटेसी टीम का कप्तान ना बनाए। आप ऐसे भी टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जिसमें श्रेयोप को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करें, कप्तान बनाए, क्योंकि दोस्तों देखिए श्रेयोप ने परफॉर्मेंस किया तो आपके पास ऐसे खिलाड़ी होने चाहिए। लेकिन अगर आज श्रेयोप दोस्तों पहले ही वनडे मैच में परफॉर्मेंस नहीं कर पाए और आपने ग्रैंड लीग के टीम कॉम्बिनेशन में इनको शामिल नहीं किया तो आपका ग्रैंड लीग जीतना निश्चित है। इसके बाद दोस्तों अगर आप दूसरे खिलाड़ियों को देखेंगे उनके बारे में बताऊंगा कौन कैसे क्यों परफॉर्मेंस कर सकता है। फिलहाल दोस्तों निकोल्स पूरन सिमी सिंह के सामने 27 बॉल में 19 किया, एक बार आउट हो रहे हैं। इसके अलावा बाकी गेंदबाजों के सामने अच्छी बल्लेबाजी है और पोलार्ड को दोस्तों मैकर्थी ने चार बॉल में एक बार ही आउट कर दिया, खाता नहीं खोलने दिया। इससे दोस्तों आपको समझ आ गया कि जो west indies के बल्लेबाज है उनके सामने ireland टीम के कौन कौन से खिलाड़ी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों श्रेयोप का क्लियर हो गया। अब श्रेयोप के बाद देखो एंड्रयू बेलब्राइन, जिनको दोस्तों अपनी फैंटेसी टीम में आप कप्तान वाइस कप्तान करने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपको कहूंगा जरूर ग्रैंड लीग में कर सकते हैं। जो मुकाबला बारह जनवरी दो हज़ार बीस को खेला गया, इकहत्तर रन किया। ग्यारह मई दो हज़ार उन्नीस को इसी बल्लेबाज ने एक सौ पैंतीस स्कोर किया। चार टी ट्वेंटी मैच खेले जिनमें दो में अच्छा किया। इसलिए दोस्तों चांस की बात कर रहा हूं, चांस है कि वो परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो बिल्कुल दोस्तों ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन टू में आप बेलब्राइन को कप्तान वाइस कप्तान कंसिडर करेंगे। और दोस्तों क्यों बल्लेबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान कंसिडर कर सकते हैं, इसके बारे में थोड़ी डिटेल में वीडियो में आगे चल के आपको समझाऊंगा।
फिर दोस्तों मैकब्रीन को देखिए जो ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं, जिसको काफी कम लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे, यहाँ पे दो विकेट चटकाया। फिर दोस्तों इस खिलाड़ी ने यहाँ पे भी दो विकेट चटकाया। इवन दोस्तों अगर आप यहाँ बात करेंगे तो यहाँ पे भी इनके पास विकेट है, यानी विकेट टेकिंग गेंदबाज से चार टी ट्वेंटी मैच में तीन में विकेट चटकाए, उसके बावजूद ना जाने क्यों लोगों ने दोस्तों इसको अपनी फैंटेसी टीम में शामिल नहीं किया। निकोलस पूरन की दोस्तों बात करेंगे, लगभग सारे टी ट्वेंटी मैच में इनको अच्छा स्टार्ट मिला है, तैंतालीस किया, वहां पे बावन किया और यहां दोस्तों निकोलस पूरन ने आपके सत्रह किया। रोस्टन चेस को दोस्तों देखिए गेंदबाजी करके दो विकेट चटकाए रोस्टन चेस ने, यहाँ पे वहां पे रोस्टन चेस का नाम नहीं है, लेकिन रोस्टन चेस ने दोस्तों यहां भी विकेट चटकाए और रोस्टन चेस ने दोस्तों यहां चालीस रन किया। जेसन होल्डर ने छत्तीस किया, लेकिन जेसन होल्डर के कंपेयर में रोस्टन चेस ने रन ज्यादा किए, इसलिए मैं कह रहा हूं सिर्फ जेसन होल्डर के भरोसे अपनी फैंटेसी टीम मत बनाइएगा, उनके अलावा आप रोस्टन चेस के साथ भी अपनी फैंटेसी टीम में जा सकते हैं। इसके बाद अल्जारी जोसेफ को दोस्तों देखिए, जिनको काफी कम लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर रहे हैं, लेकिन अल्जारी जोसेफ का दोस्तों मैंने आपको बताया पिछले दो साल में पंद्रह मैच में तीस विकेट चटकाया। अगर दोस्तों आप बात करेंगे अल्जारी जोसेफ की परफॉर्मेंस तो यहाँ पे देख लो नौ जनवरी को चार विकेट चटकाए और आपके सात जनवरी को चार विकेट चटकाए। अब दोस्तों ये मत समझिएगा कि मैंने लिखने में गलती की है कि अल्जारी जोसेफ दोस्तों ऐसे कैसे हो सकता है कि दोनों के दोनों वनडे मैच में इनकी एक जैसा परफॉर्मेंस रहा। दोस्तों ऐसा अल्जारी जोसेफ ने किया है, इसलिए मैंने अल्जारी जोसेफ को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया है। बाकी दोस्तों सेल्डन कोटरल जो है वो ये टी ट्वेंटी मैच नहीं खेलेगा क्योंकि उसको एज ए सब्सटीट्यूट टीम में शामिल किया गया है। अब दोस्तों ireland टीम की बात करूंगा तो पहले देखो ireland टीम के जो टॉप तीन बल्लेबाज हैं इसमें आपको थोड़ा सरप्राइज होगा मैकब्रिन को लेके, क्या यार मैकब्रिन को तीन पे बैटिंग मिलेगा, जबकि दोस्तों मैं आपको बताऊं ये सिर्फ गेंदबाजी करता है, लेकिन जब जब ireland की टीम में दोस्तों एक ओपनर बल्लेबाज की गैर मौजूदगी रही और ireland की टीम ने दोस्तों ओपन कराया बेल ब्राइन से, तो नंबर तीन पे बल्लेबाजी मैकब्रिन ने की है, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं पोल स्टेलिंग पहला वनडे फॉर्मेट का मैच नहीं खेलेंगे, इसलिए इसको नंबर तीन पे भेजा जा सकता है। प्लस में दोस्तों गेंदबाजी तो ये करते हैं और गेंदबाजी में विकेट चटकाता है। हालांकि दोस्तों टॉस के बाद कंफर्म प्लेइंग इलेवन और दोस्तों बल्लेबाजी क्रम के साथ आपको मैं telegram channel में शेयर कर दूंगा, ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपके जो पोर्टरफील्ड है थोड़ी धीमी बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन आराम से आपको पच्चीस तीस रन करके देंगे। इसके बाद कप्तान बेल ब्राइन है जिनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, लेकिन दोस्तों मैं आपको कहूंगा अपनी एक फैंटेसी टीम में आप कर्टिस कैंपर को भी कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। पिछले दो साल में दस मैच में तीन सौ उनसठ रन किया यानी थ्री फिफ्टी नाइन और गेंदबाजी कर आठ विकेट चटकाए और दस टी ट्वेंटी माफ कीजिए दस वनडे में चार हाफ सेंचुरी है। तो दोस्तों अगर आप जेसन होल्डर को अपनी फैंटेसी टीम में ग्रैंड लीग में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं तो इसे कप्तान वाइस कप्तान करने में क्या आपको दिक्कत है, आप मुझे comment कर जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों डोकरेल की बात करें, देखिए गेंदबाजी कम करता है, डोकरेल को यह सोच के अपनी फैंटेसी टीम में शामिल मत कीजिए, गेंदबाजी करेगा। पहले दोस्तों गेंदबाजी करता था, अब बल्लेबाजी करता है। जिस तरह स्टीवन स्मिथ ने अपना डेब्यू गेंदबाज के तौर पर किया, बाद में बल्लेबाज बन गया, इसी तरह दोस्तों इसने भी पहले गेंदबाजी की, अब ये बल्लेबाज बन चुका है।
फिर टीम के कीपर बल्लेबाज है टकर। दोस्तों टकर ने पिछले तीन T twenty matches, I think तीन नहीं दो टी ट्वेंटी मैच जो यूएसए के साथ खेले वहां पे back to back half century की। सिमी सिंह 18 मैच में तीन सौ चौवन बत्तीस का औसत है, इन 18 में एक सेंचुरी एक हाफ सेंचुरी है, लेकिन दोस्तों 25 विकेट भी इनके पास है जो ऑफ ब्रेक गेंदबाज करते हैं। मार्क अडायर का दोस्तों बात करें तो देखिए मार्क अडायर ने पिछले दो साल में बारह मैच खेल के पांच विकेट चटकाए, लेकिन बैरी दोस्तों इनसे काफी अच्छे विकल्प हो सकते हैं। तो उसके बाद क्लियर होगा टीम किससे खिलाएगा। जोश लिटिल की दोस्तों बात करूं, काफी कम लोग इनको अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर रहे हैं, लेकिन आप ध्यान दीजिए बारह वनडे मैच में बाईस विकेट चटकाए और आपके यंग ने दोस्तों सत्रह में बीस ही चटका, ठीक है। अब दोस्तों मैं बात कर रहा हूं प्रैक्टिस मैच की, जो ये इंफॉर्मेशन अब आप देखोगे ये है प्रैक्टिस मैच, ठीक है। ये ireland की टीम ने रिसेंटली इसी वेन्यू में जो प्रैक्टिस मैच खेला उसमें कैसा परफॉर्मेंस किया। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया पोर्टरफील्ड जो है आपको आराम से धीमी बल्लेबाजी करते करते बीस तीस रन करके देंगे, इन्होंने किया। बेल ब्राइन दोस्तों प्रैक्टिस मैच में नहीं कर पाए, मैकब्रिन पर प्रैक्टिस मैच में रन स्कोर नहीं कर पाए, ट्रैक्टर भी फ्लॉप थे आपके दोस्तों, कुटरेस कैंपर भी फ्लॉप थे, लेकिन प्रैक्टिस मैच में जॉर्ज डॉक्टर ने शानदार बल्लेबाजी कर बयासी रन स्कोर किया। इसके बाद नीचे आएंगे सिमी सिंह ने उनतीस रन स्कोर किया, आपके मार्क अडायर ने पच्चीस किया, बेक्रती ने दोस्तों पंद्रह नाबाद किया, यंग ने दोस्तों एक रन किया, जोशुआ लिटिल ने बल्लेबाजी प्रैक्टिस मैच में नहीं की। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, मैकब्राइन का मैं कह रहा था बैटिंग अगर तीन पे मिल जाए क्या दिक्कत है, लेकिन गेंदबाज में विकेट मिल गया ना तो देखो बल्लेबाज में जितना भी रन ये बनाएगा वो आपके लिए बोनस है, और गेंदबाज में विकेट चटकाएगा वो तो दोस्तों इसकी काबिलियत है, तो इस चीज का ध्यान दीजिए। इसके अलावा दोस्तों एक चीज को ध्यान दीजिए, जोशुआ लिटिल जिनके बारे में मैंने आपको बताया शानदार गेंदबाजी कर सकते हैं, सात ओवर में तीन विकेट चटकाए थे, लेकिन West Indies की टीम के साथ पहले वनडे मैच में काफी कम लोग इन पे फोकस करेंगे, तो आप इस गेंदबाज को भी फोकस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज का ध्यान दीजिए, जो ये ireland का टीम है इनकी टीम से खिलाड़ियों को कप्तान वाइस कप्तान बनाएंगे, किस गेंदबाज को कितनी गेंदबाजी मिलेगा ये आपको पता होना चाहिए। मान लीजिए यहां से दोस्तों मैं गिनूं, क्रैग यंग एक, अडायर दो, सिमी तीन, यहाँ पे आपके कुटरेस कैंपर चार है, मैकब्रिन पांच गेंदबाज हो गए। इसके इस तरह दोस्तों आपको गिनना पड़ेगा टॉस के बाद किस टीम ने कितने गेंदबाजी विकल्प को खिलाया, उससे आपको पता चलेगा कुटरेस कैंपर को कितनी गेंदबाजी मिलेगा। साथ ही में दोस्तों एक चीज का जरूर ध्यान दीजिए, जिस वेन्यू में ये वनडे मैच खेला जाएगा इस वेन्यू में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने पिछले पांच मैच में सिर्फ एक जीता, चेस ने चार जीते। ओवरऑल सैंतीस वनडे मैच में चेस वाली ने बाईस मैच को जीता, यानी चेस करने वाली टीम मैचेस को ज्यादा जीत रही है। अगर ireland का टीम चेस में गेंदबाजी करेगा तो इनके गेंदबाज को थोड़ा सा कम आप फोकस कीजिएगा। फिलहाल दोस्तों मैं ireland टीम के पूरे बल्लेबाजों के प्रोफाइल के बारे में आपको समझाऊंगा। देखो विलियम पोर्टरफील्ड है, लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज, बेलब्रिन है दोस्तों जो ये भी लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। लेकिन अच्छी बात यह कि West Indies की टीम में अभी फिलहाल कोई लेफ्ट आर्म मीडियम नहीं है। कोटरल का बता दिया भाई वो खेलेगा नहीं। और इसके अलावा दोस्तों जो आपके बल्लेबाज है पोर्टरफील्ड, इनके सामने ऑफ ब्रेक गेंदबाज को गेंदबाजी करा सकते हैं जो कि रोस्टन चेस के रूप में है West Indies की टीम के पास। इसके बाद मैकब्रिन दोस्तों स्पिन गेंदबाजों के सामने अच्छा नहीं खेलते, इसके सामने West Indies का टीम ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को लगा सकता है जो कि West Indies की टीम के पास, और West Indies की टीम के पास कोई भी लेग स्पिन नहीं है। ट्रैक्टर की बात करें लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने दिक्कत है, बाकी अच्छी बल्लेबाजी करता है, लेकिन थोड़ा सा स्लो है ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने। अच्छी बात यह है कि दोस्तों वेस्ट इंडीज की टीम में कोई लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज नहीं है। कोटरेस कैंपर की बात करें दोस्तों, देखिए कैंपर काफी धीमी बल्लेबाजी कर रहे हैं लेग स्पिन ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने, लेकिन आप लोग जानते हैं वेस्ट इंडीज की टीम में कोई लेग स्पिन नहीं है। वेस्ट इंडीज की टीम में रोस्टन चेस है जो ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, लेकिन दोस्तों धीमी बल्लेबाजी जरूर है, लेकिन ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने आउट नहीं होते। अगर कोटरेस कैंपर चाहे काफी अच्छा स्टार्ट कर सकते हैं। और ध्यान दीजिए पचास ओवर फॉर्मेट का गेम है, कोई बीस ओवर का नहीं है, तो बल्लेबाजी तो इनको मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों जॉर्ज डॉकरेल को लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाज से दिक्कत है जो कि वेस्ट इंडीज की टीम के पास है। अगर वेस्ट इंडीज का टीम अपने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज का सही टाइम पे सही जगह इस्तेमाल करेगा तो उसको फायदा मिलेगा। अब दोस्तों देखो ये ireland के बल्लेबाज, ये है दोस्तों वेस्ट इंडीज के गेंदबाज जेसन होल्डर जो लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी नहीं राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करते हैं, लेकिन लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के सामने अक्सर अच्छी गेंदबाजी करते हैं। आपने आईपीएल में भी देखा होगा। फिलहाल दोस्तों विलियम पोर्टरफील्ड इकतीस गेंद में इनकी नौ रन कर पाए, एक बार आउट हुए। रोस्टन चेस की बीस में बारह किया, एक बार आउट हुआ। यानी विलियम पोर्टरफील्ड को अच्छा करना है तो इन दो बल्लेबाजों के सामने टिक के बल्लेबाजी करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपके टक्कर है अल्जारी जोसेफ के सामने चौदह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। टकर को टीम में शामिल करने से पहले इस चीज का ध्यान दीजिए। बेल ब्रायन दोस्तों ऑफ ब्रेक के सामने ठीक खेला, अल्जारी जोसेफ के सामने धीमी बल्लेबाजी है, तैंतीस बॉल में बीस रन किया, एक बार ही आउट हो गया। बेल ब्रायन होल्डर के सामने अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, सैंतीस बॉल में पच्चीस रन किया, एक बार भी आउट नहीं हुए। इसी तरह दोस्तों आप बाकी गेंदबाजों को भी देख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों होल्डर जो इस बल्लेबाज को परेशान कर सकते हैं थोड़ा सा ज्यादा, वो मुझे विलियम पोर्टरफील्ड लग रहे हैं। तो इस चीज को ध्यान रखें कि जेसन होल्डर और विलियम पोर्टरफील्ड इन दोनों खिलाड़ियों को एक साथ अपनी फैंटेसी टीम का कप्तान वाइस कप्तान मत बनाइएगा। अब दोस्तों आपको पता चला है चेस वाली टीम को यहाँ बेनिफिट मिलता है। अगर दोस्तों मैं एवरेज स्कोर की बात करूं तो जो टीम पहले बैटिंग करे बड़ी आसानी के साथ यहाँ दो सौ अड़तीस रन स्कोर किया जा सकता है। फिलहाल फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से जो बल्लेबाज है वो आपको ज्यादा पॉइंट देंगे गेंदबाजों के कंपैरिजन में। दोस्तों ध्यान दीजिए पचास ओवर का ये गेम है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं है कि भाई एक गेंदबाज ने पच्चीस विकेट यानी एक गेंदबाज ने एक विकेट चटका है पच्चीस मिल गया, दो विकेट चटका है पचास मिल गया, क्योंकि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पचास रन स्कोर कर पाना काफी मुश्किल होता है, गेंदे आपके पास काफी कम होते हैं, आपको रिस्क ज्यादा लेना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों वनडे फॉर्मेट में गेंदे आपके पास ज्यादा होंगी तो ये दोस्तों आसान बनता है कि कोई बल्लेबाज यहां हाफ सेंचुरी कर सकता है। अब दोस्तों देखिए जो मुकाबले इस वेन्यू में खेले गए, मैंने कहा बल्लेबाज ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिलाएंगे गेंदबाज के कंपैरिजन में, तो आपके कोहली ने एक सौ ग्यारह नाबाद किया एक सौ पंद्रह में और दोस्तों टीम इंडिया को जिताया। यहाँ पे आपके डीजे ब्रावो थे पैंतीस रन किया लेकिन गेंदबाज में तीन विकेट चटका, इसलिए मैन ऑफ द मैच मिला। उपुल तरंगा एक सौ चौहत्तर नाबाद करके दोस्तों श्रीलंका को जिताया। जॉनसन चार्ल्स वेस्ट इंडीज के सत्तानवे किया सौ में, यहाँ पे दोस्तों अच्छा खेले। क्रिस गेल एक सौ नौ किया सौ गेंदों में। यानी दोस्तों आप देख रहे हैं कि पिछले जितने भी मैचेस खेले गए सभी मैचेस में किसी ना किसी खिलाड़ी ने शानदार परफॉर्मेंस किया। और दोस्तों साथ में आपको एक चीज और बोलना चाहूंगा, जब भी इन दोनों टीमों के बीच मैचेस खेले जाते हैं तो कोई ना कोई एक बल्लेबाज जरूर लंबा खेलता है। ये मैच की बात करूं, एविन लुइस ने एक सौ दो रन स्कोर किया जो फिलहाल नहीं है। ireland की टीम के लिए पॉल स्टेलिंग ने तिरसठ किया जो ये मैच नहीं खेल पाएंगे। यहां दोस्तों बात करें एविन लुइस ने निन्यानवे किया था, यहां पे दोस्तों सुनील एम्ब्रेस ने एक सौ किया। और दोस्तों आपको पता चल रहा है बेलब्राइन ने भी 135 किया, यानी दोनों टीमों के बीच जब भी मैचेस खेले जाते हैं कोई ना कोई बल्लेबाज दोस्तों अच्छा और लंबा खेलता है। और इसलिए मैं कह रहा हूं अपनी फैंटेसी टीम में गेंदबाजों के कंपैरिजन में बल्लेबाजों को फोकस कर सकते हैं और किन बल्लेबाज को फोकस कर सकते हैं ये मैंने वीडियो में आपको समझा दिया। तेज गेंदबाजों ने 43 स्पिन ने 22 विकेट चटकाए। पहली पारी में तेज गेंदबाजों के 27 स्पिन के 10 हैं, दूसरी पारी में तेज गेंदबाजों के 16 स्पिन के हैं 12 विकेट। अगर दोस्तों वेन्यू की बात करें पिछले पांच मैचेस में वेस्ट इंडीज की टीम ने चार जीता, एक मैच हारी, लेकिन आयरलैंड की टीम ने जो दो मुकाबले इस वेन्यू में खेले वो दोनों के दोनों मैचेस वो हार गई थी। फिलहाल दोस्तों बात करेंगे मेरे फाइनल टीम कॉम्बिनेशन का, लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं मैच वेस्ट इंडीज में प्लेइंग 11 काफी लेट आएगा, इसलिए मेरे को दोस्तों कहीं से भी कोई भी इनपुट मिलेगा जल्दी वो आपको टेलीग्राम चैनल में शेयर करूंगा। साथ ही मैं आपको बताया आयरलैंड की टीम किन किन गेंदबाज को खिलाएगा, तो आज मैं श्योप को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान नहीं बनाऊंगा, इसलिए टॉस का वेट करूंगा। फिलहाल टॉस से पहले जो मेरा कॉम्बिनेशन है वो आपके सामने है, लेकिन दोस्तों टॉस के बाद सारी अपडेट के लिए आप टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही में दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से ये होगा जैसे ही हमारा कोई नया इंफॉर्मेटिव आएगा वीडियो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा, नोटिफिकेशन मिलेगा आप वीडियो देखोगे, आप वीडियो देखोगे आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा और आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा तो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग आप विन करने वाले हैं। फिलहाल दोस्तों टॉस से पहले जो कॉम्बिनेशन मैंने बनाया इसमें श्रेहोप को टीम में रखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों विलियम पोर्टरफील्ड है, बेलब्राइन है, ब्रुक्स है। यहाँ दोस्तों पोर्टरफील्ड को इसलिए टीम में रखा कि भाई बल्लेबाजी करते पच्चीस तीस रन बना दे, क्योंकि दोस्तों दो, कोई दूसरा ऑप्शन आपको अच्छा यहाँ मिलेगा नहीं। फिर यहाँ पे Jason Holder, Roston Chase, Simi Singh, Campher को टीम में रखा। मैंने आपको समझा दिया क्यों ये चारों खिलाड़ी बड़े इंपॉर्टेंट आपके लिए होंगे और क्यों इन चारों को आपको टीम में रखना है। फिर दोस्तों मैकब्राइन को रखा है, अल्जारी जोसेफ, बैरी मैकरथी है। अगर दोस्तों बैरी नहीं खेलेगा तो यहाँ से मैं जोशुआ लिटिल को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर सकता हूं। कप्तान मेरा रोस्टन चेस है, वाइस कप्तान मेरा अल्जारी जोसेफ है। क्यों है दोस्तों आपको मैंने समझा दिया। हालांकि अगर आपको लगता है मैंने अपनी फैंटेसी टीम में किसी गलत खिलाड़ी का चुनाव किया तो वीडियो में दी गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करते अपनी मर्जी से आप खिलाड़ियों को बदल सकते हैं। फिलहाल दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं दोस्तों इसी वनडे मैच में हम सब लोग मिलकर एक बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे।